हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Yes bank की और मैं पूरे डाउट क्लियर करूँगा आपके कि ये नीचे क्यों जा रहा है और फिर आपको खुद समझ में आएगा कि कौन सा स्टॉक लेना चाहिए कौन सा नहीं। तो पूरा वीडियो देखिए तो आपको आंसर ठीक से मिल जाएगा। तो पहले मैं बताना चाहूँगा, मैंने एक स्टॉक बताया था मैन इंफ्रा 82 पे लेने के लिए। आई बटन में लिंक होगी इसके बारे में, तो आप चेक कर लेना मैंने कब बताया था लेने के लिए। और देखिए एक दो हफ्ते में ये 108 के पास आ गया है। और मैं ऐसे ही बहुत स्टॉक्स बताता हूँ आपको चैनल पे, तो जिससे आपका प्रॉफिट हो। और ये बताने का रीज़न इसलिए था कि आपको पता हो कि स्टॉक कब लेना चाहिए। स्टॉक जब लेना चाहिए जब वो अप ट्रेंड में हो और सेल करना चाहिए डाउन ट्रेंड में हो। सी ये वीडियो उनके लिए जो एक दो महीने में सोच रहे थे Yes bank बहुत ऊपर चला जाएगा, तो उनके लिए है। लॉन्ग टर्म में जो फाइव इयर्स के देख रहे हैं उनके लिए नहीं है। तो आप समझिए, मैंने कल ही आपको बोला था Yes bank में कि 12.63 के नीचे गया तो इसमें भारी गिरावट आएगी। तो देखिए आज ये नीचे है, तो अब इसका नेक्स्ट सपोर्ट है 12.02। अगर इससे नीचे जाता है तो और गिरेगा ये। सो गाइज, इसलिए ही मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि जो यूट्यूबर्स आप देखते हो वो बोलते हैं कि आज अपर सर्किट लगेगा, कल अपर सर्किट लगेगा। अपर सर्किट के लिए या तो चार्ट में कुछ अच्छा दिख रहा हो जब लगना चाहिए, या न्यूज़ इतनी बढ़िया आई हो कि जब लगना चाहिए। आपको अभी तक कुछ न्यूज़ आपने खुद से रिसर्च की हो और आपको लगे कि ये अच्छी न्यूज़ है, जब बताइए। सी जब ये 11 पे था और मैंने एक शॉर्ट वीडियो बनाई थी, उसका भी लिंक मैं डाल दूंगा, और मैंने बोला था ये 13-14 तक जा सकता है और इसमें ब्लास्ट होने वाला है। और मैंने संडे को वीडियो डाली थी, ट्यूसडे वेनसडे को Yes bank में ब्लास्ट हुआ। तो वो चार्ट का कमाल था, तो वो आपको लर्न करना पड़ेगा। इसलिए ही मैं आपको एक बेस्ट न्यूज़ देता हूँ और हर हफ्ते ट्राई करता हूँ एक बेस्ट स्टॉक देने के लिए, एक ही देता हूँ मैं, जिससे कि आप कंफ्यूज ना हो और वो स्टॉक अच्छा प्रॉफिट कमा के दे आपको। तो इसलिए मैं आपसे कहता हूँ कि प्लीज़ सब्सक्राइब करिए चैनल को। अगर आपका प्रॉफिट नहीं हो रहा है मेरी वीडियोस देख के, then you can unsubscribe my channel, simple as that. पर मैं ये आपसे झूठ नहीं बोल सकता कि आज अपर सर्किट लगने वाला है या कल लगने वाला है, जब तक चार्ट पे कुछ दिखेगा ही नहीं। एनीवेज, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक से सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए good bye, have a beautiful day, see ya.